तो टिल नाउ अभी तक हमने जितनी भी चीजें पढ़ी वो हमने काफी डिटेल में पढ़ी, डीप को स्टडी की, कॉन्सेप्ट को समझा, ग्राफ्स ड्रॉ किए और एकदम फील लेने की कोशिश की। पर आज का लेक्चर पिछले तमाम लेक्चर से ज्यादा इंपॉर्टेंट है और शायद नेक्स्ट जो मैं दो तीन लेक्चर्स रहेंगे उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, बिकॉज जितने भी हमने अभी तक काम किया ना वो बहुत अच्छा था, मतलब बहुत ही मजे की बात थी कि आपको कंसेप्ट की समझ आई, आपने फील ली चीजों की। बट ये वाला लेक्चर है ना, ये आपको पेपर में नंबर दिलवाएगा, ये आपका आउटपुट है, वो सब कुछ आपका इनपुट था। तो ये बहुत गौर से समझना चीजों को, जितनी भी चीजें आपने अगर वो लेक्चर्स बहुत ध्यान से देखे हैं ना तो आज का लेक्चर आपके लिए हलवा होगा इंशाल्लाह, अगर आपने फील की है। और अगर नहीं किया तो कोई बात नहीं, अब हम आपको आज फील करा देंगे। सो, हमने क्या करना है, ये हमारे पास इक्वेशन गिवन है, इसकी हमने रूट फाइंड करनी है by using fix point method. और किस एक्यूरेसी के साथ, ten raise to power minus two, मतलब अप टू टू डेसिमल प्लेसेस हमने इस इक्वेशन का, अ, Fixed Point Iteration लगाकर रूट फाइंड करना है। बात समझ आ गई? चलो फिर हमने इसका इक्वेशन करना है रूट फाइंड। सो नेक्स्ट पहले जो मैं कलर चेंज कर लेती हूँ, तो पहले मैं इसको कन्वर्ट कर लेती हूँ कि ये फंक्शन की फॉर्म में which is equal to f of x is equal to three power three x की पावर टू माइनस थ्री एक्स हो गया कन्वर्ट। नाउ पहली चीज याद रखना, हमने पूरे अभी तक जितना भी सफर किया उसमें हमने जाना कि ना जो रूट है ना हमेशा वो किसी ना किसी इंटरवल पर फाइंड करती है। वो इंटरवल कौन पे, क्योंकि यहाँ इंटरवल नहीं गिवन तो हम इंटरवल बनाएंगे। So most of the cases, मैं हमेशा नहीं कर रही in every cases, most of the cases ना हम जो है ना वो जीरो और वन पर भी बनेगा या फिर आगे बढ़ते हैं, हमने ढूंढने हैं वो वैल्यूज। चलो फिर बना लेते हैं, टेंशन वाली क्या बात है। चलो I will make a table. So x इधर आ जाएगा और एफ ऑफ एक्स की वैल्यू मैं इधर लिख लूंगी आपके लिए। सो नाउ पहले मैं वैल्यू देती हूँ फंक्शन में एक्स, तो जब मैंने एक्स पुट की तो एफ ऑफ एक्स क्या बिहेव करता है, देखते हैं क्या बिहेव करता है। थ्री की पावर ये किया, सो थ्री की पावर गया जीरो का स्क्वायर माइनस एक्स पावर जीरो गया, सो वी गेट माइनस वन। किसी को एतराज? आई होप कि आपको नहीं होगा बिकॉज ये उड़ गया और ई की पावर जो है जीरो बिकम्स वन, राइट। चलो फिर लिख लेते हैं रेड लेकर माइनस वन। डन हो गया सबको यहाँ तक। चलो अब मैं नेक्स्ट लूंगी विच इज इक्वल टू, अब मैं नेक्स्ट पॉइंट लूंगी। अच्छा हमेशा याद रखना यहाँ जो ऊपर मैं एक्स की वैल्यू डालूंगी ना इंटरवल फाइंड करने के लिए, वो हमेशा एक इंटीग्रल वैल्यूज होंगी, बिकॉज, बिकॉज, बिकॉज इंटरवल के ना हम लोग मोस्ट ऑफ टाइम लेते हैं कि जीरो या वन, वन के बीच में चेक करेंगे, टू के बीच में चेक करेंगे, थ्री के बीच में चेक करेंगे, जब तक हमें अल्टरनेटिव, हमें अल्टरनेटिव नहीं कंसेक्टिव दो ऑपोजिट साइन चाहिए, और जो दो कंसेक्टिव ऑपोजिट साइन चाहिए because we want to make this thing. इधर आ जाओ, अगर किसी को पिछले लेक्चर्स याद है ना तो उसको ये बात समझ आ जाएगी, आई होप, बिकॉज अगर ये है और ये है और एक पर मेरी लेट से एक पर मेरी जो फंक्शन की वैल्यू है ना वो नेगेटिव है एक पर मेरे फंक्शन की वैल्यू पॉजिटिव है, then I will have this thing, और जिस पॉइंट पर एक्स एक्सिस को काटेगा मेरा रूट है। और ये वाली बात कि हमेशा जो रूट है वो नेगेटिव और पॉजिटिव के दरमियान लाई करता है, ये वाली बात याद है तो ये वाली बात भी समझ आ गई होगी। फिर भी कोई बात समझ नहीं आई, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना, I will respond to that इंशाल्लाह। सो अब वन पर जीरो पुट किया, अब मैं एक्स की जगह पुट करूंगी वन। सो यहाँ वन डाला, अब एफ ऑफ एक्स देखो किस तरह बिहेव करता है। वन ई की पावर ई एक्स की पावर गया वन माइनस ई की पावर वन आया, तो यहाँ से क्या जाएगा हमारे पास थ्री, और अब आप ये जानते हो इसकी वैल्यू होती है two, two point, sorry, two point, और ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन है ना, two point seven one, so we get ultimately which is zero point two eight, uh, one seven. So हम यहाँ लिख देंगे zero point two eight one seven, और मिल गई हमें कंजेक्टिव वैल्यू, एक पॉजिटिव है एक है नेगेटिव है। सो यही हमारा इंटरवल है, ठीक है। मुझे मिल गया अपना इंटरवल। अगर ना मिलता तो मैं अपना ये प्रोसेस कंटिन्यू करती, मैं टू लिखती, मैं थ्री लिखती, जब तक ना मिलता मैं काम जारी रखती। बात समझ आ गई है? सो ये हो गया, हमने इंटरवल फाइंड कर लिया। नंबर वन था इंटरवल फाइंड करना, वो हो गया। अब नंबर टू बात ये है, और यहाँ से मैं लिख भी लेती हूँ दो चार बातें ताकि अच्छा रहे, वो ये लिख लो, root lies between zero and one, कोई टेंशन वाली बात नहीं, अच्छा लग रहा है बस हमने लिख लिया, ठीक है। और इसमें याद रखना, इसमें और मोस्ट ऑफ द केसेस में हम क्या करते हैं कि अपनी इनिशियल आइटरेशन की वैल्यू यहीं से निकाल लेते हैं, क्योंकि मेरी जो रूट है वो जीरो से वन के दरमियान लाई कर रहा है, तो ना मैं कहती हूँ, क्योंकि आप जानते हो ना इनिशियल आइटरेशन के लिए मुझे निकालना है, चलो बाद में निकाल लूंगी ताकि अभी टेंशन आ रही है आपको कि मैंने क्या कर दिया, ठीक है। सो अब यहाँ से अब नेक्स्ट स्टेप है, मुझे बनाना है अपना fixed point iterative function, fixed point function बनाना है इस इक्वेशन पर। अब फिक्स्ड पॉइंट फंक्शन बनाना है तो जितनी पॉसिबल फॉर्म्स है ना, जितनी बना सकती हूँ आपको पता है वो बनाऊंगी। जिस पर मुझे कन्वर्जेंट सोल्यूशन मिल गया उस पर मैं बनाऊंगी, जिसमें कन्वर्जेंट सोल्यूशन मिला उस पर मैं अपनी फिक्स्ड पॉइंट आइटरेटिव, अ, फॉर्म लगाऊंगी। किस तरह करूंगी देखो, अच्छा मोस्ट ऑफ द केसेस में, मोस्ट ऑफ द केसेस में ना एक्स की वैल्यू से ही निकल आएगा, मोस्ट ऑफ द केसेस में। यहाँ पे हम निकल कर लेते हैं यहाँ से, अ, ओके ठीक है, तो इक्वल गया इसके, I just, uh, no take it to the other side. So यहाँ से x का square is equal to three of x, ये लो कोई टेंशन वाली बात नहीं, और यहाँ से गया अपना राइट right, किसी को एतराज यहाँ तक तो आई होप के नहीं होगा। I have made my g of x, right, which is equal to g of x.
ये मैंने बनाया है अपना फिक्स पॉइंट आइटरेटिव फंक्शन। अब चेक करना होगा भाई ये कितना वर्थ है इसके। अब इसके कन्वर्जेंस चेक करने का फॉर्मूला तो आपको याद होगा। अब मैं क्या करूंगी, इसका लूंगी डेरिवेटिव। अगर इसका डेरिवेटिव लेस देन वन आ गया, मतलब इसका डेरिवेटिव जो है वो बाउंडेड हो गया जीरो से वन के दरमियान, हम कहेंगे बात बन गई। चलो बना लेते हैं, इसमें क्या है। चलो फिर आज डेरिवेटिव, मैं, मैं इसका लूंगी डेरिवेटिव। ओके, सो पावर सात, पावर में से किया हमने एक माइनस, ये नीचे आ जाएगा एक माइनस करने के बाद, ठीक है। और ऊपर वाले का अंदर वाले का डेरिवेटिव आ जाएगा एक्स का डेरिवेटिव एज इट इज और थ्री है। कोई टेंशन वाली बात यहाँ तक किसी को नहीं हो रही होगी, है ना, आई होप। ओके, सो अब इसको थोड़ा और खोल कर अच्छे से करके लिख लेते हैं। E power x minus three और ये आ जाएगा माइनस वन बाई टू और ये आ जाएगा e power x three. So ये जी ऑफ एक्स का डेरिवेटिव आ गया, कोई टेंशन वाली बात बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। ओके, अब मैंने क्या करना है, अब मैंने चेक करना है ये कन्वर्जेंट है या नहीं है। तो यहाँ से अब मैंने इसके अंदर डाल लिया अपनी इनिशियल अप्रोक्सीमेशन। तो मैंने यहाँ से, अगर आपको याद हो कि ना याद हो, पर मुझे पूरा का पूरा याद है, वो ये है कि ये लिखो, मेरा इस क्लोज इंटरवल के बीच जो है वो रूट लाई करा था, तो मैंने अपनी इनिशियल अप्रोक्सीमेशन यहीं से निकाल लेनी है। सो यहाँ से आप इनिशियल अप्रोक्सीमेशन ले लो, एक्स नॉट ले लो या फिर आप ए लिख लो, आपकी मर्जी है। उसको हम ले लेंगे जीरो और हम चेक करेंगे इनिशियल अप्रोक्सीमेशन पे मेरा रूट जो है वो कैसा बिहेव, मेरा जो फिक्स पॉइंट फंक्शन है वो कैसा बिहेव करेगा। तो ये लो, इसकी जीरो पुट करेंगे अंदर, राइट। सो अच्छा, मैं इनिशियल आइटरेशन ले लेता हूँ, अंदर इनिशियल आइटरेशन डालते हैं, राइट। सो ये लो, इनिशियल आइटरेशन है जीरो, ई की पावर जीरो बाय ये लो माइनस वन बाई टू और यहाँ पे ई की पावर जीरो बाई थ्री, ऐसा बन गया, ऐसा बन गया, सबको यकीन आ रहा है ना यहाँ तक। तो ये देखो ये भी उड़ गया वन वन। सो यहाँ पर आएगा हमारे पास वन बाई सिक्स और यहाँ पे आएगा थ्री ऊपर चला गया तो इसको कर देंगे टू, ठीक है, पॉजिटिव वन बाई टू। किसी को एतराज तो यहाँ से बन जाएगा under root three by six जी। और इसकी जब आप वैल्यू कैलकुलेटर पर डालोगे ना तो क्या मिलेगी, डाल लेना कैलकुलेटर पर, and you will ultimately get which is equal to zero point two eight eight seven, जो कि लेस देन वन है। दिस इंप्लाइज दैट कि मेरा जी ऑफ एक्स कन्वर्जेंट आ गया, इसका मतलब मैंने जी ऑफ एक्स बिल्कुल सही बनाया है। This implies that g dash of x is convergent, convergent and converges to root. यहाँ पे लिख दो कन्वर्ज, किसको कन्वर्ज कर रहा है, मेरे रूट को कन्वर्ज कर रहा है, ठीक है, converges to root, converges to root, right. तो यहां से मुझे टिल नाउ मिल गया जो मिलना था, मैंने कर लिया, ठीक है। अब मैंने नंबर वन था अपना इंटरवल बनाना, इंटरवल बनाया फिक्स पॉइंट के, अच्छा ठीक है, इंटरवल बनाने के बाद मैंने अपना फिक्स पॉइंट फंक्शन बनाया। लकीली मेरा फिक्स पॉइंट फंक्शन जो मैंने बनाया था वो इनिशियल अप्रोक्सीमेशन पर कन्वर्जेंट है। अब क्या करना है, अब मैं बनाऊंगी अपना none other than fixed point iterative form. अब फिक्स पॉइंट आइटरेटिव फॉर्म बहुत फेमस है, अभी बनाने लगी हूँ, देखो बहुत गौर से देखो।
तो अब कैसे बनाएंगे, उसका फॉर्मूला ये होता है fixed point iterative form, fixed point iterative form, fixed point लिखना था यहाँ पे, आइटरेटिव फॉर्म। सुनो बहुत गौर से सुनना, इधर देखो, इधर देखो, बहुत गौर से देखो। वो ये था कि क्या थी हमारे पास फिक्स पॉइंट आइटरेटिव फॉर्म, ये थी कि जो पी ऑफ एन था ना वो इक्वल था P of N minus one के, या फिर इसको आप ऐसे भी लिख सकते थे, ये तो हमने ऐसे बुक में पढ़ी थी, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो। देखो ना, ये एन से एन है और एन से पिछली टर्म है, राइट, एन और एन से पीछे वाली टर्म, तो आप इसको भी लिख सकते हो ना, अगर एन प्लस वन लिखूं मैं पी एन प्लस वन, तो आप इसको भी लिख सकते हो एन, कोई एतराज, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, राइट। तो कहीं पर ये वाला फॉर्म यूज होता है, यहाँ पे ये वाला, कई बुक्स में ये, कई बुक्स में ये, तो कोई भी कर लो, फर्क नहीं पड़ता। फील तो कर लिया होगा ना, आई होप कि आपको समझ आई हो। उससे नेक्स्ट टर्म लेना था, राइट। तो फंक्शन तो बनाते हैं, अब पी को हम चेंज कर लेते हैं एक्स से, तो I want to iterative form बनेगी P N plus one which is equal to g of N, कोई इतराज। और मेरा जी फंक्शन जो है ना मैंने बनाया था वो ये वाला फंक्शन है जो ये कन्वर्जेंट में निकल आया, राइट। तो इसी को बनाएंगे, वो और क्या टेंशन वाली बात है, डालते हैं इसके अंदर फंक्शन। सो, uh, एन प्लस वन, अच्छा मैं जरा थोड़ा सा छोटा करके साइड पे लिख लेती हूँ क्योंकि मैंने I want to do iterations है। चलो इधर आ जाओ, थोड़ा छोटा लिखूंगी ताकि थोड़ा सीक्वेंस में रहे। सो फर्स्ट आइटरेशन के लिए, सो फर्स्ट आइटरेशन, हाय हाय फर्स्ट लिखना था, चलो नंबर वन आइटरेशन। अब आपने बहुत गौर से देखना है मैंने कितना आइटरेशन करने हैं, ठीक है। सो यहाँ पे है P x N plus one is equal to, ठीक है, अंडर रूट जी और आएगा x power N divided by three, right. So पहले मैंने इनिशियल आइटरेशन करनी है, तो मैं इनिशियल आइटरेशन में लूंगी n is equal to, uh, zero. So इसमें जब मैंने x n is equal to zero put करूंगी, I will get x power one, x one, sorry x power नहीं, यहाँ पे आएगा एक्स एन है तो यहाँ पर आएगा x naught divided by three. और यहाँ से अब सवाल है कि जब x naught is equal to, यहाँ से मैंने ये जीरो इसको माना था अपनी इनिशियल आइटरेशन, जिसको मैंने पहले भी पुट किया था, ये देखो ये मेरा इनिशियल आइटरेशन है, this is my initial initial approximation, ये मैं इनिशियल अप्रोक्सीमेशन माना था मैंने इसे, तो इसी को देंगे initial approximation, x naught is equal to zero, इसकी वैल्यू मैं डालूंगी अंदर, चलो डालते हैं इसकी वैल्यू, प्यारा सा करके लिखेंगे इंशाल्लाह। सो यहाँ पर e की पावर में डाल दो जीरो डिवाइडेड बाय थ्री, ठीक है। सो यहां से आपको क्या मिलेगा, one by three which is equal to zero point five eight. ये हमने up to two decimal places तक किया, राइट। सो ये हमारी थी first, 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 first iteration, जिसमें से हमें एक्स वन की वैल्यू मिली है। हमारा एक्स वन जो है वो इक्वल है जीरो पॉइंट फाइव एट के, राइट। अब हम करेंगे अपनी उससे नेक्स्ट आइटरेशन, राइट। सो अब बहुत गौर से देखना, मैं हर आइटरेशन नेक्स्ट अलग कलर से करूंगी, ठीक है। So second iteration, second iteration, second iteration के लिए अंदर पहले मैंने यहाँ पे n is equal to two put किया था, अब मैं n is equal to one put करूंगी। फर्स्ट आइटरेशन के लिए मैंने इसमें जीरो पुट किया था, अब मैं वन पुट करूंगी, right. n is equal to one, कोई इतराज किसी को इंशाल्लाह नहीं होगा। चलो फिर लिखना शुरू करते हैं। So we get x two is equal to, uh, e power x one, और यहाँ पे आ जाएगा ये। और अब, अब बहुत गौर से देखना कि अब हमने ना e की पावर वन को वैल्यू देनी है। अब यहाँ पे हमने e की पावर वन जो कि जिसकी वैल्यू ये यहाँ पे ये डालनी है इनपुट, मतलब कि जो फर्स्ट आइटरेशन का आउटपुट था ना वो सेकंड आइटरेशन का इनपुट है। बात समझ आई? यही मैंने पहले भी लेक्चर्स में बताया हुआ है। अगर किसी को प्रीवियस लेक्चर्स याद है तो हम कोई नई चीज नहीं कर रहे, हमने वो जो सब कुछ सीखा है ना उनको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। एट डिवाइडेड बाय थ्री, और then you good, uh, put everything in calculator, you will active ultimately get zero point seven seven. और याद रखना इन सब क्वेश्चंस को करते हुए कैलकुलेटर को फिक्स कर लेना है आपने टू आइटरेशंस तक, ठीक है, टू डेसिमल प्लेसेस तक, राइट। हो गया। चलो नाउ मूव करेंगे, अब थर्ड आइटरेशन करेंगे अपना। हम ये सारा प्रोसेस तब तक जारी और सारी रखेंगे जब तक हमारा ना वैल्यू रिपीट ना कर जाए, यहाँ वाली वैल्यू रिपीट नहीं, जो हमारा आउटपुट है ना रिपीट ना कर जाए। जब आउटपुट रिपीट कर गया वहीं स्टॉप कर जाएंगे। अब पिछली आइटरेशन किसके लिए की थी, n is equal to one के लिए, अब n is equal to two के लिए। So n is equal to two के लिए चलो करते हैं परफॉर्म। बहुत मजे का क्वेश्चन है अगर आपको समझ आ जाए। x is three power गया यहाँ से, e पावर x की टू। अच्छा मैं आपको प्रॉब्लम, आपको एक सजेशन दूंगी कि प्लीज जरूरत से ज्यादा वो कैलकुलेटर यूज कर कर इन क्वेश्चंस को, बहुत इजी है, फॉर्मूला याद रखिए और प्रोसीजर याद रखिए, स्टेप्स को याद रखिए, एल्गोरिथम को याद रखिए। इन सारे क्वेश्चन में numerical मेथड में you have to learn algorithm, आप उसको लर्न करें और इनपुट करें। You do not have to use, uh, वो नो फजूल सी tricks on calculators to solve this kind of question. ये क्वेश्चन इतने मुश्किल है ही नहीं, पहली बात, बस थोड़ा दिमाग चाहिए एंड ऑटोमेटिक। अरे यहाँ तो मैंने जो क्वेश्चन सॉल्व किया उसमें बहुत जल्दी बना लिया मैंने अपना ये, आ, Fixed Point Iteration फंक्शन। लेकिन एक बात बताऊं आपको, आप भी फाइंड कर सकते हो, क्योंकि जो भी फिक्स पॉइंट फंक्शन बनना है इसका, इस, इसी का बनना है, इसी इक्वेशन का बनना है, तो आपने इसको, इस इक्वेशन को मैनिपुलेट करके बनाना है ना, ऊपर नीचे दाएं बाएं, बस एक्स की वैल्यू निकाल के करना है। तो आप दो तीन फंक्शन बना दो, दो तीन चार फंक्शन मैक्सिमम बनेंगे, पांच, तो आप उनको बना के कर लो, क्या फर्क पड़ता है। तो इसलिए फजूल से कैलकुलेटर यूज करने की जरूरत नहीं है, मेरी ये सजेशन है, आगे आपकी अपनी मर्जी है, राइट। यहाँ पे आएगा हमारे पास जीरो पॉइंट एट फाइव, बात समझ आ गई। Now we will do fourth iteration. So fourth iteration, सो अब हम यहाँ पे एन की वैल्यू क्या देंगे, थ्री। ठीक है, चलो डालते हैं, बस प्रोसेस को जारी रखेंगे। एक्स पावर एक्स की फोर, वी गेट एक्स की थ्री डिवाइडेड बाय थ्री। सो यहाँ पर हम पावर देंगे zero point eight five divided by three, we get zero point eight eight. ठीक है, चलो अब हम करते हैं यहाँ से हमारा जो, अच्छा ठीक है, है नीचे जगह तो और नीचे कर लेते हैं। So we will take purple, अभी तक नहीं किया, which is called our fifth iteration. अब हम करेंगे अपना fifth iteration, fifth iteration. Okay, so fifth iteration में हम एन की वैल्यू देंगे अपनी फोर। चलो फिर करते हैं, इसको डालते हैं। तो कैसे करेंगे, x power five which is equal to E की पावर आ जाएगी x power four divided by three, तो अब पावर देंगे zero point eight eight divided by three, we get zero point nine zero. ठीक है, चलो आ जाओ अपनी करेंगे। अब यहाँ से जीरो पॉइंट नाइन जीरो आया और ये हमारी कौन सी वाली आइट्रेशन थी, फिफ्थ, और आज सिक्स्थ आइट्रेशन करेंगे। बहुत मजे के क्वेश्चन है, अगर आपने इसको फील कर लिया इंशाल्लाह तो बहुत मजे के हैं, राइट। ज्यादा कुछ करने को है नहीं। चलो ये लाइट ग्रीन कलर यूज कर लेते हैं, अभी तक किया ही नहीं कभी। Okay, so we will do six iteration. I hope ये कलर आपको नजर आ रहा हो अच्छे से। सो अब एन की वैल्यू हम क्या देंगे सिक्स्थ आइट्रेशन में, एन की वैल्यू हम देंगे फाइव। चलो डालते हुए एन की वैल्यू फाइव देंगे तो यहाँ पे आ जाएगा ई, सॉरी एक्स की सिक्स, ई की ऊपर पावर फाइव डिवाइडेड बाय थ्री, और ई की जो लास्ट पावर हमारे पास निकली थी वो जीरो पॉइंट नाइन जीरो थी डिवाइडेड बाय थ्री, और हमारे पास एक्स सिक्स की वैल्यू जो आ रही है वो जीरो पॉइंट नाइन जीरो है। बस that is all, root repeat कर गया है, यही बात रोक दो। ये देखो ये हमारी फर्स्ट आइटरेशन थी, ये दूसरी आइटरेशन थी, ये तीसरी आइटरेशन थी, ये चौथी, and this is our fifth iteration and ये सिक्स्थ आइटरेशन। और अगर आपने गौर से देखा हो तो ये सिक्स्थ आइटरेशन और ये वाला वैल्यू रिपीट कर गया, बस बात बन गई। सो दिस इम्प्लाइज दैट, यहां से हमें पता क्या चला इन दी एंड, तो जूम इन दोबारा करेंगे, इधर आ जाओ, अच्छा सा कलर आ जाओ। So root up to accuracy ten raised to minus two is zero point nine zero, बात बन गई। So this is all. I hope कि आपको काफी कुछ सीखने को मिला होगा। मैं अभी भी कहती हूँ कि don't use calculator over math. आप लोग फजूल में कैलकुलेटर यूज करके अपने आप को पा रहे हो। ये बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं। इंटरवल बनाओ नंबर वन, इंटरवल बनाओ नंबर टू, उसके बाद आपने अपना एक खुद से कोशिश करनी है कि इस इक्वेशन को, जो सी इक्वेशन गिवन है उसको यूज करके अपने फिक्स पॉइंट फंक्शन बनाओ। उसमें से जोन सा भी फिक्स पॉइंट फंक्शन, उसमें से जोन सा भी फिक्स पॉइंट फंक्शन कन्वर्जेंट हो जाए उसको आगे लेकर फिक्स पॉइंट, उसको आगे लेकर फिक्स, ओहो, उसको आगे लेकर फिक्स पॉइंट आइटरेटिव फॉर्म बनाओ, जो कि ये वाली फॉर्म है।
आ, ये वाली फॉर्म है, ठीक है, इन दोनों में से कोई भी यूज कर लो, right. Fixed point iterative form बनाओ और उसके बाद आप आइटरेशंस परफॉर्म करो, और आइटरेशन तो बड़े मजे का काम है यार। सो आइटरेशन परफॉर्म करो, जो सा रूट रिपीट कर जाए वही आपका रूट है। बात समझ आ गई? So that is all, I hope you enjoy it and learn a lot.